Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, हम बात करेंगे कि long leg doji candlesticks क्या होती है, इसकी डिफिनीशंस क्या होती हैं, इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, कैसे इसमें ट्रेड लेते हैं, यानी एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट के बारे में। दोस्तों, जब भी किसी कैंडल की क्लोजिंग उसके हाई लो के बीच में हो, जैसे एग्जांपल के लिए आप देख सकते हैं ये इसका हाई है और ये इसका लो है, इसकी क्लोजिंग इसके बीच में हुई हो, या जब भी किसी कैंडल की क्लोजिंग उसके डे लो से मच हाई पे हो, जैसे ये लो है और ये हाई है बट क्लोजिंग डे लो से मच हाई पे हो, या जब भी किसी कैंडल की क्लोजिंग डे हाई से मच लो पे हो और या तो दोनों शैडो या एक शैडो की लेंथ स्टैंडर्ड doji के रिस्पेक्ट में ज़्यादा हो, तो ऐसे प्राइस बिहेवियर से जो भी कैंडल बनती है उसको हम long leg doji candlesticks कहते हैं। सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं long legg doji के, आइए उसको वन बाय वन देखते हैं। फर्स्ट वन is that कि अगर कोई long legg doji है तो उसका सिंगल या बोथ शैडो क्या होना चाहिए, लॉन्ग होना चाहिए। लॉन्ग का मीनिंग कि ये स्टैंडर्ड doji के कंपेयर में उनसे बड़ा होना चाहिए। और doji बनी है तो doji की बॉडी या तो वेरी स्मॉल होगी या ना होगी। It's mean कि जहाँ पर मार्केट ओपन हुई है वहीं पे क्लोज्ड हो जाएगी, या स्लाइटली अप या डाउन क्लोज्ड हो तो भी ये long legg doji कहलाएगा। अच्छा, doji बन गई थी, इसका मतलब ये होता है कि इनडिसीजन बिटवीन बायर और सेलर। इसका मतलब ये होता है कि मार्केट के that point पे, इस पॉइंट पे बायर और सेलर दोनों बराबर है, और जब doji बन गई तो reversal वहां से हो सकता है। I am not saying कि हंड्रेड परसेंट वहां से reversal हो जाएगा, बट चांसेस ऑफ reversal. ये भी हो सकता है कि वहां से कंसोलिडेशन भी हो सकता है। एक doji अच्छी तब मानी जाती है तो प्राइस या तो अप डायरेक्शन में अच्छे से जाए, वहाँ doji बने तो वहाँ से reversal होगा, या तो प्राइस डाउन साइड में जाए और वहाँ से doji बने तो reversals के चांसेस होते हैं। यदि कोई doji बनी आफ्टर उसके एक कंफर्मेशन कैंडल बननी चाहिए और कंफर्मेशन कैंडल के क्लोजिंग पे हमारी एंट्री होनी चाहिए। और doji सपोर्ट और रेजिस्टेंस के पास अगर बनती है तो प्रोबेबिलिटी ऑफ reversal थोड़ा सा बढ़ जाता है। और कन्फर्म जो doji के बाद कंफर्मेशन कैंडल बनती है उसका वॉल्यूम जो होना चाहिए नॉर्मल कैंडल के कंपेयर में ज़्यादा होना चाहिए। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थी जिसको हमने यहाँ पे समराइज कर दिया है, आप लोग इसको देख लीजिएगा। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं long legg doji के। ये देखिए doji बनी है long legg doji, दोनों साइड इसका शैडो बड़ा है और ये देखिए long legg doji है, वन साइड इसका शैडो डाउन साइड का शैडो लॉन्ग है compare to standard doji. Market open यहाँ पे हुई है और लो यहाँ पे बनाई, तो डे के या कैंडल के लो से मच हाई पर क्लोजिंग हुई, इसलिए एक long legg doji है। Long legg doji और सेकंड एक कंफर्मेशन कैंडल जब हमारी बन रही, कंफर्मेशन कैंडल की क्लोजिंग हमारी ये है, इसका मतलब कि इसके क्लोजिंग के ऊपर है, तो हमारी यहाँ पे एंट्री बन जाती है, स्टॉप लॉस हमारा ये होगा और फाइनली जो टारगेट हमारा होगा ये पहला रेजिस्टेंस के करीब हमारा ये टारगेट होगा। तो I think दोस्तों आप लोगों को ये एग्जांपल्स समझ में आया होगा। और देखिए मार्केट यहाँ डाउन ट्रेंड में थी, तो डाउन अच्छे से डाउन ट्रेंड में थी, मज़े का फॉल हुआ है इसके पास, यहाँ से अप ट्रेंड हुआ है। अब देखते हैं एक यहाँ पे देखिए अप ट्रेंड में मार्केट है, मार्केट यहाँ से अप ट्रेंड में है और यहाँ पे देखिए long legg doji एक एक बनी, फिर सेकंड हमारी कंफर्मेशन कैंडल यहाँ बननी चाहिए, नहीं बनी इसलिए एंट्री हम नहीं लेंगे। फिर एक long legg doji बनी यहाँ पे, इसके बाद देखिए कंफर्मेशन कैंडल हमारी नहीं बनी, कंफर्मेशन कैंडल जब इस कैंडल की क्लोजिंग इसके नीचे होती तब हमारी एंट्री होती है, अभी हमारी एंट्री नहीं होगी। अब देखिए थर्ड कैंडल जो है इसकी क्लोजिंग हमारी यहाँ हुई है जो कि long legg doji candle के नीचे हुई है, तो हमारा ये यहाँ पे एंट्री हो जाएगा और ये स्टॉप लॉस हो जाएगा, हमारा टारगेट जो हो गया ये हो गया।
दोस्तों यदि वीडियो ये आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें।